ही गाइस, स्वागत करता हूं आपका आप ही के अपने यूट्यूब चैनल INVESTING VIRUS में। गाइस आज हम लोग एनालिसिस देखेंगे ISMT ltd का, देखेंगे कंपनी का फ्यूचर कैसा है, Balance sheet, past return, सारा चीज़ हम लोग एनालिसिस करेंगे। तो इस video को पूरा अंत देखना, आपको खुद पता चल जाएगा कि आपको इस स्टॉक में इन्वेस्ट करना चाहिए या नहीं, या आपने ऑलरेडी इन्वेस्ट कर रखा है तो आगे आपको क्या करना चाहिए। और गाइस video के लास्ट में मैं आपको अपनी एडवाइस भी दूंगा कि इस स्टॉक में आपको क्या करना चाहिए। गाइज 98% लोग ऐसे हैं जो सिर्फ video देखते हैं, ना ही चैनल को सब्सक्राइब करते हैं, ना ही video को लाइक करते हैं। इसीलिए मुझे video बनाने में कोई ज़्यादा मज़ा भी नहीं आता है, इसीलिए मैं video बहुत लेट से बनाता हूँ। गाइज़ अगर आपको मेरे video से फ़ायदा मिलता है, अगर आपको सही डिसीजन लेने में मदद मिलती है तो गाइज़ प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिए और इस video को लाइक जरूर करिए। चलिए एनालिसिस शुरू करते हैं। गाइज कंपनी के बारे में देखें तो ISMT Limited is mainly engaged in manufacturing seamless tubes and engineering steels. Guys company का प्रोडक्ट ऑफरिंग देखें तो पहला है steel 22%। The company produce carbon alloy and martensitic stainless steels bars with a special emphasis on ultra clean steels, free machining steels, bearing steels and on other specially engineered steels grades. दूसरा है tube 78%। It produce both hot finished as well as cold finished seamless tubes ranging in diameter from 6 mm to 273 mm used in a variety of applications such as the manufacturers of auto components, bearings, races, OCTG products, drills, rods, boilers, heat exchangers, etc. Guys company का ज्योग्राफिकल स्प्लिट देखें तो इंडिया में 88%, एक्सपोर्ट 12%। मार्केट मिक्स देखें तो the company is a diversified value added seamless tube suppliers catering to the following major industry: automotives and bearing 24%, general engineering 17%, OCTG and project 17%, construction 6%, power 14%, other 22%। Guys company का मैन्युफैक्चरिंग कैपेबिलिटी देखें तो company has 3 manufacturing plants in Jejuri, Baramati and Ahmednagar. Its current tube manufacturing capacity is तीन lakh seventy one thousand metric ton per annum and its steel making capacity is साढ़े तीन lakh metric ton per annum. Capacity utilization at steel plant was 67% and at tube plants was 49%। Guys company का कैपेक्स देखें तो कंपनी ने डिसाइड किया है कि 305 करोड़ इन्वेस्ट करेगी सोलर पावर प्लांट में, जिसका capacity 70 megawatt solar power plant होगा। और दूसरा कि कंपनी 50 करोड़ इन्वेस्ट करेगी एक्वायरिंग विंड मिल्स, जिसका कैपेसिटी 35 मेगावाट होगा। गाइज कंपनी का मार्केट कैप देखें तो तीन हज़ार एक सौ अंठावन करोड़ का है। करंट प्राइस एक सौ पाँच रुपये चल रहा है। स्टॉक पी देखें तो 18.3 है। डिविडेंड यील्ड देखें तो 0.46% है। आर ओ सी ई देखें तो 10.8% है। आर ओ ई देखें तो 6.13% है और फेस वैल्यू 5 है। गाइज जब मैंने इस कंपनी को सेलेक्ट किया था एनालिसिस के लिए, उस समय इसका प्राइस भी कम था, इसका मार्केट वैल्यू भी कम था और इसका स्टॉक पी भी कम था।
गाइज कंपनी का प्रोज देखें तो कंपनी ने अपना डेट घटाया है, ऑलमोस्ट डेट फ्री कंपनी हो गई है। Company has deliver good profit growth of 18.7 CGR over पाँच ईयर और debtor days have improved from 57.3 to 43.6 days. Cons देखें तो working capital days have increase from minus forty four point six days to 73.3 days. Guys company का क्वार्टरली रिजल्ट देखें तो कंपनी का सेल्स घटा है, एक्सपेंस घटा है, ऑपरेटिंग प्रॉफिट भी घटा है, बट नेट प्रॉफिट थोड़ा बढ़ा है। गाइज कंपनी का एनुअल प्रॉफिट एंड लॉस देखें तो कंपनी का सेल्स बढ़ा है, एक्सपेंस भी बढ़ा है, ऑपरेटिंग प्रॉफिट भी बढ़ा है, लेकिन कंपनी का नेट प्रॉफिट घटा है। गाइज कंपाउंड सेल्स ग्रोथ तीन साल का देखें तो 25 परसेंट है, कंपाउंड प्रॉफिट ग्रोथ तीन साल का देखें तो 33 परसेंट है, स्टॉक प्राइस सीजीआर तीन साल का देखें तो 96 परसेंट है और रिटर्न ऑन इक्विटी तीन साल का देखें तो जीरो परसेंट है। गाइज कंपनी का परफॉर्मेंस देखें तो एवरेज है, वैल्यूएशन देखें तो हाई है, ग्रोथ देखें तो लो है, प्रॉफिटेबिलिटी देखें तो हाई है, एंट्री पॉइंट देखें तो एवरेज है और रेड फ्लैग देखें तो लो है। गाइज कंपनी का इनकम स्टेटमेंट देखें तो lower than industry revenue growth, decreasing market share. Company का टोटल रेवेन्यू देखें तो घटा है, ईबिटा देखें तो घटा है और कंपनी का ईपीएस देखें तो वो भी घटा है। गाइज कंपनी का Balance sheet देखें तो lower than industry debt to equity ratio, lower than industry current ratio. Company के ऊपर में एसेट देखें तो 1941 करोड़ का है और कंपनी के ऊपर में लायबिलिटी देखें तो 463 करोड़ का है। गाइज कंपनी का कैश फ्लो स्टेटमेंट देखें तो higher than industry free cash flow growth. Company के पास नेट कैश देखें तो माइनस पच्चीस पॉइंट वन थ्री करोड़ है और फ्री कैश फ्लो देखें तो fifty six point six nine crore है। गाइज कंपनी में प्रमोटर होल्डिंग देखें तो प्रमोटर के पास 74.95 परसेंट है, mutual fund 0.02 percent, D I zero point three three percent, F I zero point zero seven percent और रिटेल से अदर 24.64 परसेंट है। गाइज कंपनी का एक साल का रिटर्न देखें तो 46.44 परसेंट है। गाइज कंपनी का पाँच साल का रिटर्न देखें तो 1220.75 परसेंट है। गाइज कंपनी का ऑल टाइम रिटर्न देखें तो 11.79 परसेंट है और 2020 में कंपनी गिर के पाँच रुपये तक आ गई थी। गाइज ये था ISMT limited का एनालिसिस। मैं इसमें कुछ पॉइंट हाईलाइट करना चाहता हूँ कि कंपनी का अगर मार्केट कैप और करंट प्राइस देखें तो वो भी अभी दो तीन महीने पहले 83 पे चल रहा था, तो वो भी बढ़ा है। और कंपनी का आप आर ओ सी आर ओ ई देखें तो डिसेंट है, कुछ खास नहीं है। लेकिन कंपनी का अगर पाँच साल का past return देखें तो अच्छा है। और कंपनी ने अपना डेट भी घटाया है, तो कंपनी अभी ऑलमोस्ट डेट फ्री कंपनी है। अगर गाइज इसमें आप नज़र बना के रख सकते हैं, वॉच लिस्ट पे आप डाल के रख सकते हैं अगर आपने इन्वेस्ट नहीं किया है तो, क्योंकि कंपनी का भी जो है थोड़ा सा मार्केट सेल्स भी गिरा है और कंपनी का नेट प्रॉफिट भी थोड़ा सा गिरा है। अगर कंपनी का क्वार्टरली रिजल्ट अगर अच्छा आता है तब फिर आप इसमें इन्वेस्ट करने की सोच सकते हैं। अदरवाइज आपकी मर्जी है गाइज, अगर आपको इन्वेस्ट करना है तो कर सकते हैं। मैंने सारा चीज़ अच्छे से एनालिसिस कर दिया है, इसका कॉन्स भी बता दिया है, आप अपने अकॉर्डिंग देखें कि आपको इस स्टॉक में इन्वेस्ट करना चाहिए या नहीं। और गाइज अगर आपने अब तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ नीचे लाल कलर का बटन है उसे दबा दीजिए, बिल्कुल फ्री है, इसमें पैसे नहीं लगते। गाइज प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करिए ताकि मुझे भी मोटिवेशन मिल सके, मैं भी रेगुलर वीडियो बना सकूँ और आपके लिए अच्छे अच्छे स्टॉक रिकमेंड कर सकूँ जिससे आपका हेल्थ बने, आपका पोर्टफोलियो डाइवर्सिफाई हो सके। गाइज प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और इस वीडियो को लाइक जो करिएगा। Thank you.